Hello friends, welcome to my channel pure food station. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी vrat wale aloo ke parathe, और ये बहुत ही कम सामान में बहुत ही कम टाइम में बनके तैयार हो जाते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो और बनाते हैं vrat wale aloo ke parathe। आलू के पराठे बनाने के लिए यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, उनको बॉईल कर लिया है। प्रेशर कुकर में इन आलू को हमने पाँच से छः ब्रिसल लगाकर मीडियम फ्लेम पर इनको हमने बॉईल कर लिया है। अब इन आलू को हम मैश कर लेंगे। मैश हमें अच्छे से करना है और ये देखिए हमारे आलू अच्छे से मैश हो गए हैं। अब इसमें हम एक कप samak ke chawal का आटा डाल देंगे। अगर आपके पास samak ke chawal का आटा नहीं है तो जो आप samak ke chawal हैं उनको आप पीस लीजिए और उसका हमें एकदम फाइन पाउडर बनाना है। अब आधा कप हम इसमें कच्ची मूंगफली का पाउडर डालेंगे। कच्ची मूंगफली को हमने ड्राई रोस्ट कर लिया है, उसको डाल दिया है। अब स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे। इसमें सेंधा नमक डाला है। आधी चम्मच हम इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और आधी चम्मच इसमें हम जीरे का पाउडर डाल देंगे। अगर आप व्रत में हरी मिर्च खाते हैं तो आप इसमें हरी मिर्च काट के डाल सकते हैं। अब इसमें हमने धनिया डाल दिया है। आप व्रत में जो भी इनमें से कोई चीज़ ना खाते हो वो ना डालें। अब हमें इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। हमें हाथों से ही मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद इसको आटे की तरह गूंदना है और इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है, क्योंकि जो हमारे आलू हैं उसमें काफ़ी मॉइस्चर होता है, तो उसी से ही ये आटा अच्छे से गूंद जाएगा। और ये देखिए हमें आटे को अच्छे से मल मल के गूंदना है। यहाँ पे जो हमने samak ke chawal का आटा लिया है वो एकदम बारीक पिसा हुआ होना चाहिए और मूंगफली का पाउडर भी एकदम बारीक पिसा हुआ होना चाहिए। अगर ये मोटा-मोटा होगा तो हमारे जो आलू के पराठे हैं वो फट जाएँगे। और ये देखिए हमारा आटा गूंद के एकदम तैयार है। अब हम इसको पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। एकदम से इसके पराठे बनाएँगे तो एकदम फटे-फटे बनेंगे, इसलिए हमें पंद्रह मिनट का रेस्ट इनको देना होगा। और ये देखिए पंद्रह मिनट हो गए हैं। अब हम ढक्कन खोलेंगे। अब इसको हम हल्के हाथ से गूंद लेंगे और आटे को हम थोड़ा सॉफ्ट कर लेंगे ताकि हमारे पराठे अच्छे से बन जाएं। और ये देखिए यहाँ पे हमारा जो आटा है वो एकदम सॉफ्ट हो गया है। अब आटा हमारा एकदम तैयार है। अब हम थोड़ा सा आटा लेंगे और इसकी गोल लोई बनाएंगे। ये देखिए आपको जितना मोटा पराठा बनाना है उतना आप आटा लीजिए। और ये हमने चावल का सूखा आटा रखा है। सूखे आटे को हमें लोई में अच्छे से लगाना है और इसको हमें बिल्कुल हल्के हाथ से बेलना है। हमें यह आटा एकदम हल्के हाथ से और आराम से बेलना है। अगर हम जल्दी जल्दी इसको बेलेंगे तो ये फट सकता है। और ये देखिए हमारा एक पराठा बेल के तैयार है। अब जो इसके किनारे हैं हम इनको अच्छे से सेट कर लेंगे और इसी तरह से हम अपने बाकी पराठे भी बना लेंगे। ऐसे ही हम एक लोई लेंगे, उसमें भी हम सूखा आटा लगाकर अच्छे से हल्के हाथ से बेलेंगे। और ये देखिए हमारा दूसरा पराठा भी एकदम तैयार हो गया है। अब इसके किनारे भी हम अच्छे से सेट कर लेंगे, क्योंकि पराठे के किनारे पे एकदम क्रैक्स आए हुए हैं। अब इनको हम अच्छे से इस तरह सेट करके इसको राउंड शेप दे देंगे। और ये देखिए हमारे दोनों पराठे बनके एकदम तैयार। अब हम एक तवा लेंगे, उस पर ये पराठा डालेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें ये कुक करना है।
और देखिए एक साइड से इसमें हल्का गोल्डन कलर आ गया है तो यानी एक साइड से ये पक गया है। इस पराठे को बनने में थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि ये चावल के आटे से बना है और हमने इसको एकदम लो फ्लेम पर बनाया है। अब पराठे को हम फिर से पलट देंगे और ये देखिए दूसरी साइड से भी इसमें गोल्डन कलर आ गया है। अब इसमें हम घी लगाएँगे। आप व्रत में जो भी घी या तेल इस्तेमाल करते हैं वो इसमें डालिए। मैंने यहाँ देसी घी का इस्तेमाल किया है। और ये देखिए हमें घी अच्छे से लगाना है क्योंकि ये चावल के आटे से बने हैं और एकदम ड्राई होते हैं तो हमें थोड़ा ज़्यादा इसमें घी लगाना है। और ये देखिए अब इसको हम पलट देंगे और दूसरी साइड से भी इसमें अच्छे से घी लगाएँगे। और ये पराठा बनने के बाद बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो व्रत में जब भी आपका पराठा खाने का मन करे तो आप इस तरह के samak ke chawal ke parathe बनाइए। और ये देखिए पराठे में हमने दोनों साइड से अच्छे से घी लगा दिया है। अब इसको अच्छे से प्रेस करेंगे ताकि अच्छे से कुक हो जाए और अंदर से कच्चा ना रहे। ये देखिए अब इसको हम पलट देंगे। अच्छे से दो तीन बार इसको पलटेंगे जब तक इसमें डार्क कलर ना आ जाए। और ये देखिए इसमें डार्क कलर आ गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे और एक पराठा बनके हमारा एकदम तैयार है। इसी तरह से हम अपना दूसरा पराठा डालेंगे। इसे भी दो ढाई मिनट के बाद हम इसको पलट देंगे। जब पराठे के दोनों साइड से लाइट गोल्डन कलर आ जाए तो हम इसमें घी लगाएँगे और इसी तरह हम अपने सारे पराठे तैयार कर लेंगे। और देखिए इसमें भी दोनों साइड से अच्छे से घी लग गया है। इसको भी हम पलट देंगे। इस आटे की आप टिक्की भी बना सकते हैं, उनको डीप फ्राई करना होगा और इस तरह से आलू की टिक्की बनके एकदम तैयार हो जाएगी। और ये देखिए पराठे में दोनों साइड डार्क गोल्डन कलर आ गया है और ये पराठा भी हमारा बनके तैयार है। अब इसको भी हम निकाल लेंगे। अब हम इसको सर्व करेंगे। ये देखिए हमारे दोनों पराठे बन के एकदम तैयार हैं। और यहाँ पे इसको मैंने दही के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो इसको चाय के साथ खा सकते हैं। और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। और ये देखिए हमारे आलू के पराठे एकदम बनके तैयार हैं। तो आप भी घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और ये बनाइए samak ke chawal ke parathe. आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.